दोस्तों नमस्कार, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel AJ Ayurveda में। दोस्तों आज हम आपको बताएंगे, देखो लिंग को मोटा करने का तरीका क्या है और लिंग अगर आपका पतला है मोटा कैसे होगा और उसमें ताकत कैसे लाएं। वो हमेशा ढीला ही रहता है, एकदम बच्चों के समान ढीला ही बना रहता है, तो उसको दृढ़ कठोर करने के लिए क्या करें। बहुत सिंपल सा नुस्खा है, बताऊंगा भी और Ayurveda में लिखा हुआ है दिखाऊंगा भी। बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो में। सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको लानी है चूहे की मेघनी। चूहे की मेघनी माने चूहे की टट्टी, चूहे की लैनी, जो चूहा हग देता है ना आपके कोनों में घर में, उनको इकट्ठा कर लेना है। आप कितनी इकट्ठी कर लेनी, कम से कम दस ग्राम इकट्ठी कर लेना। दस ग्राम इकट्ठी करने के बाद फिर उनका पाउडर बनाना, पाउडर मिक्सी में डाल के या पीस के जैसे भी आप बना सको, पाउडर बना के छान लेना। छानने के बाद ये महीन महीन पाउडर इसका बन के तैयार हो जाएगा। अब इसमें इतना शहद मिक्स करना है, थोड़ा सा, ज़्यादा शहद नहीं मिक्स करना है, तो इतना थोड़ा शहद करना है मिक्स जिससे ये पेस्ट के टाइप का बन जाए, आपको लगे कि ये पेस्ट है, अब हमारे लिंग पर लगाने लायक आराम से हो जाएगा। पान का पत्ता और एक ले आना, या फिर धतूरे का पत्ता, या फिर अरंड अंडी का पत्ता, इन चीज़ों में से एक चीज़ ले आना, या फिर आप आप कोई कपड़ा लपेट, कपड़ा मत लपेटना, कपड़े से काम नहीं चलेगा। तो अब आपको यूज़ कैसे करना है, इससे बारह दिन यूज़ करने मात्र से आपके लिंग की मोटाई और लंबाई बढ़ जाती है। ये Ayurveda में लिखा हुआ है, वो मैं दिखा दूंगा, ठीक है, अभी दिखाऊंगा, एक मिनट रुक जाओ, पहले बता दूं तब। तो इसमें आपने शहद मिला लिया, अब आपको आगे का सुपा छोड़ के वो हिस्सा पूरे लिंग पर इसकी मालिश करनी है और गोलियों पर नहीं लगाना है, मालिश नहीं करना, बस लगाना है, ऊपर ऊपर से लगा देना। ये बारह दिन के लिए बना के तैयार कर लो और रोज़ एक एक ग्राम की मात्रा में इसको लगाओ, ऊपर से पान का पत्ता बांध के और कुछ बांध लो, ठीक है, या लंगोट पहन लो। इस तरह से आप अगर बारह दिन तक करेंगे तो बारह दिन के अंदर अंदर आपका लिंग जो है छः से दो से तीन इंच तो बढ़ ही जाएगा, इतना तो पता ही है, इतना तो हो ही जाएगा, इतना तो सबका हो जाता है। तो ये जो नुस्खा है, अब आप इसको इधर देख लो, पढ़ लो, यही लिखा हुआ ना, चूहे की मेघनी पीसकर उसमें शहद मिलाकर और लिंग पर लेप करने से लिंग में शक्ति और वृद्धि होती है। सही है ना, कोई गलत नहीं है ना। तो आप अगर आप इसको उपयोग करेंगे, इसको प्रयोग, मैं इसको पहले भी बता चुका हूँ एक बार, और दो चार लोगों ने इसको यूज़ भी किया है, सबने रिज़ल्ट पॉजिटिव बताया, सबने कहा कि एजे भाई इसका रिज़ल्ट बहुत ज़बरदस्त है, बहुत ज़बरदस्त। तो भाई आप भी अगर यूज़ कर लेंगे तो आपको भी ज़बरदस्त वाला रिज़ल्ट मिल जाएगा, और नहीं करेंगे तो कोई बात नहीं, घरेलू नुस्खा है, यूज़ करना है कर लेना, नहीं करना कोई बात नहीं, ठीक है। और इसमें पड़ जाते हो कि ये जे भाई कुछ बना लो, कुछ बना लो, मुझे दे दो, इसमें पड़ जाते हो, ये नहीं कि नुस्खा बना के यूज़ कर लें एक, इसमें मत पड़ा, क्यों पैसे खर्च करते हो यार फालतू बेकार में। और जब नहीं कुछ होता है तब हमारे पास आओ, तब हम देख लेंगे, तब का तब देख लेंगे, ठीक है।
तो वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। फिर मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक धन्यवाद। ख्याल रखिए अपना, अपने परिवार वालों का, अपने घर वालों का। नमस्कार।